जब कुछ ना समझ में आए लंच या डिनर में क्या बनाएं और आप अंडे के शौकीन हैं तो बनाएं अंडे की ये आसान सी और बहुत टेस्टी सी रेसिपी। तो welcome है आपका Samad's Kitchen में। एक चम्मच तेल एक पैन में गरम कर लिया है मैंने और इसमें डाले हैं 2 छोटे चम्मच सॉल्टेड बटर, यानी कि नमक वाला बटर। इसको गर्म हो जाने देंगे बटर के मेल्ट होने तक। तेल के साथ डालने पर बटर हमारा जलता नहीं है। और यहाँ पर मैंने लिए हैं 4 उबले अंडे जिनको आधे टुकड़ों में काट लिया है और इस तरह से इनको पलट करके रखेंगे योक वाले साइड की तरफ पे और इनको फ्राई करेंगे। तो थोड़ी सी ऊपर से सीजनिंग के लिए डाल देते हैं कश्मीरी लाल मिर्च और थोड़ी सी हल्दी। हल्दी करीब 2 चुटकी लेंगे, थोड़ा सा बिल्कुल डालना है और इसको हल्का गोल्डन होने तक उस साइड तक फ्राई करेंगे और 1 मिनट के बाद इसको पलट देंगे और थोड़ा सा संभाल के पलटेंगे ताकि हमारी जर्दी अंडे से बाहर ना आए। जैसे कि इसमें आ गई थी तो वापस रख दें और संभाल कर पलटेंगे और दूसरी साइड भी हम इसको फ्राई करेंगे। तो अंडे के अगर आप शौकीन हैं तो Samad's Kitchen में अंडे की बहुत सारी मैंने अलग और यूनिक रेसिपीज़ डाली हुई हैं, तो आप चेक कर लीजिएगा, आपके बहुत काम की वो रेसिपीज़ हैं। तो यहाँ पर दूसरी साइड भी हम फ्राई करेंगे और ऊपर से थोड़ा सा कश्मीरी मिर्च और डाल देते हैं ताकि ये देखने में बहुत अच्छा लगे। बस दूसरी साइड भी फ्राई हो गया है, निकाल कर इनको रख लेंगे। और अब इसी बचे हुए तेल और बटर में हम प्याज को फ्राई करेंगे। तो एक बड़ी प्याज ली है, ऑमलेट कट कटी हुई, इसको सॉफ्ट होने तक फ्राई करेंगे। तो 1 से 1.5 मिनट तक बस पकाना है हमको इस प्याज को। झटपट रेसिपी है, बहुत जल्दी हम इसको बना रहे हैं। और यहाँ पर 1 चम्मच पिसा हुआ अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। अदरक लहसुन के साथ भी इसको भूनेंगे ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। तो करीब 2 मिनट तक इसको और भून लेंगे मीडियम हाई फ्लेम पर। तो यहाँ पर अदरक लहसुन अच्छी तरह से भुन गया है प्याज के साथ। और अब डाल देंगे इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और नमक। नमक ध्यान से डालेंगे क्योंकि हमने सॉल्टेड बटर यूज़ किया है तो उसका नमक भी आएगा। और इसको मसालों को भूनेंगे जब तक कि इनकी कच्ची स्मेल ना निकल जाए। तो अब डाल देंगे एक पिसा हुआ टमाटर और टमाटर के साथ हम इसको करीब 2 से 3 मिनट तक पकाएंगे। टमाटर के साथ भी हमारा मसाला अच्छी तरह से पक गया है। और अब डाल देंगे इसमें 2 बड़े चम्मच दही। आंच धीमी रखेंगे और दही को मिला देंगे। तो बढ़िया सी ये इंस्टेंट ग्रेवी हमारी तैयार हो गई है।
और अब इसमें कलर मुझे थोड़ा सा कम लग रहा है, इसलिए मैंने कश्मीरी लाल मिर्च और डाल दी है, और ताकि हमारा बढ़िया ब्राइट रेड कलर हो जाए ग्रेवी का। पानी डाल देंगे 2 बड़े चम्मच और इसको एक उबाल आने देंगे। तो अगर आपको वीडियो पसंद आ रहे हैं तो वीडियो को कमेंट ज़रूर करिए। वीडियो में मुझे बहुत अच्छा लगता है आपके कमेंट्स पढ़ना। और ये हमने तले हुए अंडे डाल दिए हैं इसमें। और आप अपने इस वीडियो को शेयर करिए अपने सोशल नेटवर्क में, अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ। और इससे क्या होगा कि आपके पास ये वीडियो भी सेव हो जाएगा और आपका फेवर भी हो जाएगा Samad's Kitchen के लिए। कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और ढक करके रखेंगे और धीमी आंच पर इसको 2 मिनट तक और पकाएंगे। तो यहाँ पर 2 मिनट हो गए हैं और बस ये हमारा इंस्टेंट और बहुत टेस्टी आसान सा पैन फ्राई Egg Masala बनकर तैयार हो गया है। और देखा कि आपने, आसान है, कोई भी इसको बना सकता है। किसी भी टाइम आपका कुछ झटपट और बहुत टेस्टी खाने का मन करे अंडे की रेसिपी, तो ज़रूर ये ट्राई करिएगा। और प्लेलिस्ट egg recipe को Samad's Kitchen में ज़रूर चेक कर लीजिएगा, फॉलो करके जाइएगा। Keep watching Samad's Kitchen. Thank you so much.